तो लॉन्च हुआ है Acer के H Pro series 4K TV 2023 models. So आज इस वीडियो में हम लोग जानने के लिए कोशिश करेंगे बेस्ड ऑन स्पेसिफिकेशन कि क्या इन TV को आप बाई करना सही रहेगा या फिर नहीं। सो यहाँ पर आपको Acer H Pro series पर तीन अलग अलग स्क्रीन साइज देखने को मिलेंगे, 43 inch, 50 inch and 55 inch. और तीनों को तीनों जो TV है 4K TV है और फ्लिपकार्ट पर अभी अवेलेबल है, आप देख सकते हो। जैसे कि तो सबसे पहले बात कर लेते हैं AC input power range. तो तीनों को तीनों टीवीज पर आपको यहाँ पर 100 volt AC to 240 volt AC input power range देखने को मिलेगी, जो कि एक अच्छी बात है। विदाउट स्टेबलाइजर भी आप यूज कर सकते हो, क्योंकि 100 volt AC to 240 volt AC एक अच्छी AC input power range माना जाता है। बट येस, अगर आप जानते हो कि आपका एरिया में ज़्यादा पावर फ्लक्चुएशन होती है, यानी 100 से बिलो भी कभी कभी आ जाती है या फिर सडनली आ जाती है, तो आप डबल सेफ्टी इंश्योर करने के लिए आप स्टेबलाइजर यूज कर सकते हो। अदरवाइज नो प्रॉब्लम, आप TV को ऐसे ही यूज कर सकते हो। और नो डाउट आपको पावर कंजप्शन जो है, जैसे कि आप स्क्रीन का ऊपर में देख पा रहे हैं, अलग अलग होगी, यानी 43 पर आपको 100 वाट, 50 इंच TV पर आपको 140 वाट और आपको 55 इंच TV पर आपको 165 वाट। और आपको यहाँ पर पावर सेवर इको मोड भी देखने को मिल जाती है, जो कि अच्छी बात है। अगर बात करते हैं प्राइसिंग की, तो जैसे कि आप स्क्रीन का ऊपर में देख पा रहे हैं, 43 इंच का प्राइस जो है 28,000, 50 इंचेस का जो प्राइस है 34,000 और 55 इंच का जो प्राइस है 40,000। ये जो प्राइस मैंने आपको बता रहा हूँ ये विदाउट एनी डिस्काउंट्स। सो आपको जो डिस्काउंट्स जरूर कुछ मिल जाएंगे क्रेडिट कार्ड से या कहीं ना कहीं आपको मिल जाएंगे। सो प्राइस जो है यहाँ पर अगर फ्रैंकली बात किया जाए तो कहीं ना कहीं एक कॉम्पिटेटिव प्राइस टैग पर इसको लॉन्च किया गया। जैसे कि मैंने आपको बताया, तीनों के तीनों जो TV है 4K TV है, 43 inch, 50 inch and 55 inch और रिसेंटली लॉन्च हुआ, सो 2023 मॉडल। इन तीनों टीवीज पर आपको स्मार्ट गूगल TV OS का साथ में प्रोवाइड की जाती है। सो गूगल TV OS एक लेटेस्ट ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर है TV मार्केट पर। सो जैसे कि अगर आप टॉप 3 फीचर का बात करें गूगल TV OS का, तो आपको इजीली थोड़ी नेविगेट चेंज देखने को मिल जाती है, क्योंकि आप अक्रॉस the आप वॉइस सर्च कर सकते हो, एक ऐप से दूसरा आपको जंप करने की आपको जरूरत नहीं जैसे आप एंड्रॉइड में करते हो। और आप मल्टीपल प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हो और बेस्ड ऑन आपका प्रोफाइल आपको कंटेंट जो है सजेशन होगी, और किड्स के लिए आप अलग प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हो। सो और काफ़ी सारा ऑप्टिमाइजेशन आपको देखने को मिल जाती है आज compare to Android. So no doubt Google TV OS है और गूगल का प्ले स्टोर आपको मिल जाएगी, जो रेगुलर ऐप से नेटफ्लिक्स, अमेजन प्राइम, हॉटस्टार, सारे के सारे एप्लीकेशन जो है आपको मिल जाएंगे और कुछ एडिशनल एप्लीकेशन जो है आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके यूज कर सकते हो। अब बात करते हैं सबसे इंटरेस्टिंग लगा मेरे को दोस्तों, जो ये है कि दोस्तों इसका ऑडियो। सो यहाँ पर आपको साउंड आउटपुट आपको देखने को मिलेगी 76 वाट, डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट मिलेगी, वर्चुअल सराउंडेड साउंड और डुअल वूफर, डुअल ट्विटर, तीनों टीवीज पर 43, 50 और 55। सो नो डाउट आपको साउंड बार का जरूरत नहीं पड़ेगी, आप TV को कहीं भी लगा लीजिए, कितना भी यानी जो नॉर्मल रेगुलर बेडरूम से या फिर हॉल्स कहीं भी लगा लो, फिर आपको साउंड जो है सफिशिएंट सुनने को मिल सकती है। क्योंकि VU blue LED का भी मैंने अनबॉक्सिंग किया था, ठीक है, ऐसे ही स्पीकर आपको देखने को मिलती थी, वहां पर भी साउंड कहीं ना कहीं अच्छी आपको देखने को मिल जाती है, क्योंकि 76 watt not a small thing, ठीक है। आप जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल दिया VU blue LED 43 inch या फिर 50 इंच वेरिएंट पर आप जाओगे तो हायर साउंड आउटपुट देखने को मिलती है। तो यहाँ पर भी अगर आप VU का ग्लू LED के साथ कंपैरिजन करोगे तो 43 इंच स्क्रीन साइड का जैसे साउंड आपको मिलती थी, तो यहाँ पर भी आपको उस तरीके के साउंड आपको देखने को मिल जाएगी। सो नो डाउट साउंड का मैटर में आपको कॉम्प्रोमाइज नहीं करना पड़ेगा अगर आप Acer के H Pro series TV को बाय करते हैं। इन सारे टीवीज पर आपको कोर्टेक्स का A55 quad core processor और ग्राफिक्स का आपको मिल जाएगी माली G31 MP2, 2 GB RAM के साथ में 16 GB internal storage. But आप ये एक्सपेक्ट मत करना कि आपको 16 GB storage ही अवेलेबल होगी, आपको अल्टीमेटली उसमें कोई डाउट नहीं है कि जब आप TV ऑन करोगे देखोगे तो कहीं ना कहीं कुछ मेमोरी जो है ऑलरेडी सिस्टम के लिए यूज हो गया होगा। सो आप पूछते रहते हो कि हम 16 GB या 8 GB का बाई किया है लेकिन 3 और 4 GB हमको कम शो कर रहा है, तो रीजन वही है। एसेसरीज का बात करें तो आपको इन तीनों टीवीज पर वॉल माउंट जो है सेल्स का पैकेज का अंदर में इंक्लूड नहीं किया गया है, आपको एक्स्ट्रा अमाउंट पे करके वॉल माउंट बाई करना पड़ेगा, जो कि मेरे को अच्छा नहीं लगा, क्योंकि आप 43, 50, 55, 65, 75 ये जैसे हायर वेरिएंट टीवीज को आप टेबल पर रख के यूज नहीं कर सकते हो। अल्टीमेटली आपको वॉल में ही फिक्सिंग करना है। तो मैक्सिमम ब्रांड आज का रेट में आपको free of cost wall mount दे रहे हैं, ठीक है। इवन मीडियम प्राइस सेगमेंट का कह लीजिए, बजट प्राइस सेगमेंट का कह लीजिए, फिर हायर प्राइस सेगमेंट का कह लीजिए, इन्होंने अगर वॉल माउंट इंक्लूड करते सेल्स का पैकेज के अंदर में तो और भी काफी इंटरेस्टिंग लगता। बात करते हैं वारंटी का, तो आपको इन टीवीज पर 1 ईयर जो है कॉम्प्रेसिव वारंटी यानी एसेसरीज एंड प्रोडक्ट्स, और 2 ईयर वारंटी आपको प्रोवाइड की जाती है पैनल पर। और जैसे कि आपको पता है अक्रॉस the country Acer का जो इनका जो ऑथराइज सर्विस पार्टनर है 18,000 पिन कोड्स पर अवेलेबल है। और अगर पूछा जाए कि कस्टमर सर्विस रिस्पॉन्स कैसे देखने को मिलती है तो इनिशियली आप बैड नहीं कर सकते हो, कॉल वगैरह कनेक्ट हो जाता है less than 4 minutes. But yes, मैं आपको अभी भी बताना चाहूँगा कि आप अगर किसी भी ब्रांड का कस्टमर सर्विस को रेट करना चाहते हो तो फिर इनिशियल रिस्पॉन्स आपका अच्छी होना चाहिए, आपका कंप्लेंट जो है टाइमली सॉल्व होना चाहिए, और एक फेलियर से दूसरा फेलियर जो है मिनिमम एक टाइम होना चाहिए, ना कि फ्रिक्वेंटली कुछ फेलियर होना चाहिए। अगर ये तीनों पॉइंट्स को देखोगे तो आसर जो है आप एवरेज कह सकते हो, ठीक ठाक कह सकते हो। और जैसे कि मैंने आपको बताया इनिशियल रिस्पॉन्स आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाता है। और जैसे कि मैंने आपको बहुत सारा वीडियो में बताया कि आसर जो है TV मैन्युफैक्चर नहीं करते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे ब्रांड है, जैसे कि आप एप्पल का एग्जाम्पल ले लीजिए, उन्होंने किसी थर्ड पार्टी को दिया हुआ है, उनका जो प्रोडक्ट है वो कोई थर्ड पार्टी बना रहा है, ब्रांडिंग इनका है, और क्यूसी भी कभी कभी आसर जो है जो पार्टी जो है मैन्युफैक्चर कर रहा है वो पार्टी भी क्यूसी करती है। कुछ कुछ ब्रांड ऐसी है कि प्रोडक्ट दूसरा कोई थर्ड पार्टी बनाता है लेकिन क्यूसी OEM यानी जो ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर वो करते हैं, लेकिन Acer का ऐसा नहीं है। QC जो है उन्होंने और मैन्युफैक्चर डिक्सन टेक्नोलॉजी, जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर में दे रहे हैं, वो उनका मैन्युफैक्चरर है इंडिया में। रिमोट का बात करेंगे तो आपको सारे हॉट कीज जो रेगुलर हॉट कीज बोला जाता है, Netflix, YouTube, Prime Video, Disney Hotstar मिल जाएंगी। और रिमोट पर आपको वॉइस सर्च आप कर पाओगे। पोर्ट्स एंड कनेक्टिविटी का बात करेंगे तो आपको USB 2.0 आपको मिल जाएंगे, ओके। और आपको इथरनेट, एंटीना, SPDIF, HDMI आपको 2.13 और एक आपको ARC, AV in, headphone jack मिल जाएंगे। स्क्रीन कास्टिंग भी आप कर सकते हो, डुअल बैंड वाईफाई। और डिजाइन का बात करें तो आपको ऐसा कुछ नया डिजाइन आपको नहीं देखने को मिलेगी, वही फ्रेमलेस डिजाइन है Acer का। बात करते हैं वीडियो एंड डिस्प्ले टेक्नोलॉजी की, तो चलिए एक चीज मेरे को अच्छा लगा दोस्तों कि एटलीस्ट बहुत दिन के बाद Acer एक TV लॉन्च किया है 2023 मॉडल H Pro series, और कस्टमर को, बायर को ये बता रहा है कि मेरा TV पर 380 ब्राइटनेस इन नीड्स का साथ में VA panel provide कर रहा हूं। क्योंकि आजकल जैसे कि मैंने आपको बहुत सारा वीडियो में बताया है, आपको हर स्पेसिफिकेशन कुछ ना कुछ वो लोग ऐड करते जाएंगे, बट आपको ये नहीं बताएंगे कि TV पर कौन सा पैनल प्रोवाइड किया गया है, पैनल का टाइप क्या है और ब्राइटनेस कितना उस TV पर आपको देखने को मिलेगी। ये दो चीज जो है ना मैक्सिमम टीवीज पर आपको हाइड किया जाता है। लेकिन चलो यहां पर आपको अच्छी बात है कि Acer ने आपको बता रहा है कि मेरा TV इस पर VA panel के साथ में 380 ब्राइटनेस इन नीड्स देखने को मिल रहा है। सो नो डाउट अगर आपको VA panel का TV है, व्यूइंग एंगल लिमिटेड रहेगी और 380 ब्राइटनेस इन नीड्स क्या सफिशिएंट होगी, तो दोस्तों नो डाउट्स आपको 380 ब्राइटनेस इन नीड्स इसमें आप नहीं कह सकते हो कि ये कम ब्राइटनेस वाला स्पेसिफिकेशन TV होगी। 380 ब्राइटनेस इन नीड्स मैं सोचता हूं कि आपको अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। और तीनों टीवीज पर आपको MEMC का भी सपोर्ट मिल जाएगी। So MEMC motion estimation and motion compensation. So basically ये फीचर करता क्या है कि हाई स्पीड मूविंग ऑब्जेक्ट, जैसे कि कोई रनिंग कर रहा है, कोई स्पोर्ट्स चैनल है, क्रिकेट चैनल आप एग्जाम्पल ले सकते हो, कोई फाइट सीन है, तो उस सीन पर आपको जब हाई स्पीड किसी भी सीन आपको परफॉर्म होता है आपका TV का स्क्रीन पर, अगर आपका TV पर MEMC नहीं है तो आपको ब्लोअर दिखने लगेगी। अगर आपका TV पर MEMC है तो आपको ब्लोअर फ्री इमेज यानी क्लैरिटी के साथ आपको पता चलेगी उस सीन पर क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। तो अच्छी फीचर है, ऑलमोस्ट ये कोई नया फीचर नहीं है, हर 4K TV पर ये फीचर होनी चाहिए और दिया जा रहा है। सो यहाँ पर भी आपको तीनों टीवीज पर 43, 50 एंड 55 पर MEMC का भी सपोर्ट मिल जाती है। तीनों टीवीज पर HDR10 का सपोर्ट मिल जाएगी, HLG और Dolby Vision का भी सपोर्ट मिल जाएगी। लेकिन मैंने हर वीडियो में आपको बोलता हूँ इस प्राइस सेगमेंट TV पर मैं जितना TV पे आज तक दिखा है Dolby Vision आपको आइडेंटिकल नहीं लगेगी। So let's it be additional feature. So आपको intelligent frame stabilization engine, wide colour gamut, 1.07 billion colour और आपको 4K of scaling भी देखने को मिल जाती है। हालांकि ऑफ स्केलिंग आप उतना एक्सपेक्ट मत करना जैसे ब्रांडेड TV पर देखने को मिल जाती है, बट आपको ऑफ स्केलिंग Acer, Mi, Realme इन सारे टीवीज पर बराबर देखने को मिल जाती है। माइक्रो डिमिंग का भी फीचर मिल जाएंगे और आपको गूगल मीट के थ्रू से आप वीडियो कॉलिंग भी कर सकते हैं। 60 hertz screen refresh rate, 16:9 aspect ratio. So based on this specification आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आपको बैलेंस पिक्चर क्वालिटी देखने को मिल जाएगी ये तीनों टीवीज पर। सो बेस्ड ऑन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको ये बता सकता हूं कि TV जो है बैलेंस है, आपको एवरेज परफॉर्मेंस देखने को मिल सकती है। और बेस जैसे कि मैंने आपको बताया प्राइस भी इन्होंने काफ़ी सही रखा है, यानी कॉम्पिटेटिव प्राइस रखा है। अगर आप इसी स्क्रीन साइज TV कोई अदर ब्रांड का भी कंपैरिजन करोगे तो आपको लगभग उसी प्राइस या फिर ये कम प्राइस पर आपको प्रोवाइड कर किया जा रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो यूजफुल होगी। मिलते हैं किसी नए कंटेंट के साथ में दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।